दीपावली के त्योहार पर हर वर्ष पूरे भारतवर्ष में, विशेषकर महाराष्ट्र और विदर्भ में महाराष्ट्र की धरोहर बनी पुरातन काल के बने किलों की प्रतिकृतियां बनाई जाती है। इसी क्रम में nagpur के महल स्थित श्री शिवाजी महाराज चौक के पास आने वाली जोग गली में छावा प्रतिष्ठान की ओर से प्रतिवर्ष अनुसार इस वर्ष भी सिंधुदुर्ग किले की बहुत ही शानदार प्रतिकृतियां बनाई है, जो सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर रही है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरी इनकी एक ग्राउंड रिपोर्ट महल के सिंधुदुर्ग किले से। आइए देखते हैं।
सिंधुदुर्ग दो संस्कृत या हिंदी शब्दों सिंधु यानी समुद्र और दुर्ग यानी किला से मिलकर बना है और इसका अर्थ समुद्र का किला है। छत्रपति शिवाजी महाराज द्वारा सन 1664 में महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले की मालवान तालुका के समुद्र तट से कुछ दूर अरब सागर में एक द्वीप पर निर्मित एक नौसैनिक महत्व के किले का नाम है। यह मुंबई के दक्षिण में महाराष्ट्र के कोकण क्षेत्र में स्थित है। भारत सरकार ने इस किले को दिनांक 21 जून 2010 के दिन महाराष्ट्र का राष्ट्रीय संरक्षित स्मारक घोषित किया है। शिवाजी महाराज के सैनिक दल में इस किले को बहुत महत्व प्राप्त था। किले की क्षेत्र कुर्टे बंदरगाह पर 48 एकड़ पर फैला है। तटबंदी की लंबाई साधारणतः 3 किलोमीटर है। बुरुज की संख्या बावन होकर 45 पथरीले चिन्ह हैं। इन किले पर शिवाजी महाराज के काल के मीठे पानी के पथरीले कुएं हैं। उनके नाम दूध कुआं, शक्कर कुआं, दही कुआं ऐसे हैं। इस किले के तटबंदी की दीवार में छत्रपति शिवाजी महाराज ने उस काल में 30 से 40 शौचालय की निर्मित की है। इन किलों में शिवाजी महाराज के शंकर के रूप का एक मंदिर है। यह मंदिर सोलह में शिवाजी महाराज के पुत्र राजाराम महाराज इन्होंने बनाया था। इतिहास छत्रपति शिवाजी महाराज के आरमारी दल का अध्ययन स्थान मालवान, यहाँ का जंजीरा मतलब यह सिंधुदुर्ग किला है। महाराज के पास तीन सौ बासठ किले थे। इन सब किलों के पूर्व में बीजापुर, दक्षिण हुबली, पश्चिम अरबी समुद्र और उत्तर खानदेश वराड़ इन देशों तक का विस्तार है। भुईकोट और पहाड़ी किले के बराबरी में सागरी मार्ग पर शत्रु की सवारी के लिए जलदुर्ग की निर्मित महत्वपूर्ण है। यह पहचान कर शिवाजी महाराज ने सागरी किले निर्माण किए। अच्छी, मजबूत और सुरक्षित स्थलों को खोजकर समुद्र किनारों का निरीक्षण किया। सोलह साल में मालवन के पास कुर्टे नाम का काला कभिन्न चट्टान वाला बंदरगाह किलों के लिए चुना। महाराज के हस्ती किले के तटों की नींव डाली गई है। आज मोरिया सा दगड़ इस नाम से यह जगह प्रसिद्ध है। एक पत्थर पर गणेश मूर्ति, एक सूर्याकृति और दूसरी ओर चंद्रकार कर महाराज ने पूजा की।
ऐसा कहा जाता है कि किला बनाने के लिए एक करोड़ होन खर्च करने पड़े। यह सब खड़ा करने के लिए तीन वर्ष का कालावधि लगा। जिन चार कोली लोगों ने सिंधुदुर्ग बनाने के लिए योग्य जगह ढूंढी, उन्हें गांव के गांव इनाम दिए गए। ऐतिहासिक सौंदर्य से परिपूर्ण सिंधुदुर्ग यह किला जिन कोटे खड़क पर तीन सदी से खड़ा है, वह शुद्ध खड़क मालवन से लगभग आधा मील समुद्र में है। इस खड़क पर समुद्र मार्ग से व्याप्त क्षेत्र लगभग 48 एकड़ है। उसका तट दो मील इतना है। तट की ऊंचाई 30 फुट और चौड़ाई 12 फुट है। तट पर जगह जगह मजबूत ऐसे कुल मिलाकर 22 बुर्ज है। बुर्ज के पास धारदार धड़क है। पश्चिम की ओर और दक्षिण की ओर अथांग सागर फैला है। पश्चिमी दिशा में और दक्षिण की ओर तट के तल पर 500 खंडी शीशे डाले गए। इस तट को बनाने में अस्सी हजार होन खर्च हुए। इस संदर्भ में छावा प्रतिष्ठान की ओर से अधिक जानकारी साझा की गई।
जी, हम छावा प्रतिष्ठान तरफे हम पिछले तीन साल से ये किले का उपक्रम यहाँ पे कर रहे हैं और ऑल ओवर महाराष्ट्र जितने भी कॉम्पिटिशन्स होती है किले की, उसमें हम पार्टिसिपेट करते हैं। 2019 में हमने रायगढ़ किया था, 2020 में हमने प्रतापगढ़ किया था और अभी 2021 में हमने जलदुर्ग मतलब सिंधुदुर्ग जो समुंदर की राजधानी स्वराज्य की मानी जाती है, वो किला हमने यहाँ पे तैयार किया है।
सिंधुदुर्ग बनाने के पहले हमने कंप्लीट ये किले की मैपिंग की। देन उसके बाद हमने सीमेंट्री करके उसका टाका बनाया। देन के हमको अरबी समंदर दिखाना था। उसके बाद हमने मैपिंग थ्रू हमने तटबंदी जो रहती है, हमने वो साड़ू माटी से तटबंदी बनाई पूरी। और उसके बाद ही जैसे किले पे महाराज के मंदिर, महाराज का मंदिर है और दो तीन मंदिर है। देन उसके बाद टाका है। ये सब हमने मैपिंग के ज़रिए एज इट इज़ पॉइंट दिखाने का हमने प्रयास किया अपनी तरफ से। बाद में उसी दौरान जो भी नाव थे और जो भी बारीक बारीक से जो चीज़ें थी जो महाराज के वो सामने लाना चाहिए लोगों तक, वो हमने लाने का प्रयास किया अपनी तरफ से।
हमारा उद्देश्य यही है छावा प्रतिष्ठान तर्फे कि हम लोगों को जो आजकल की न्यू जो जनरेशन है वो गैजेट्स और फ़ोन में ही रहते हैं, तो हम लोगों को उनको इतिहास बताना चाहिए, उनको पता चलना चाहिए कि शिवाजी महाराज क्या थे और संभाजी महाराज क्या थे, उन लोगों ने कैसी गनिमी कावा करके, उनको अभी तक कुछ भी नहीं पता है ये सब चीज़ें छोटे बच्चों को। उस, आ, हम उस वजह से हम लोग ने हर साल एक किला बनाना चालू कर दिया। हमारा तीसरा साल है ये। पिछले बार हम हमने प्रतापगढ़ बनाया था, रायगढ़ बनाया था और इस साल हमने सिंधुदुर्ग की प्रतिकृति दिखाई है यहाँ पे।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में बीसीएन की टीम जो गली में आई हुई है, जहां पे प्रतिवर्ष के अनुसार इस वर्ष भी एक किले की यहां पे सजावट की गई है। हम आपको बता दें कि यूं तो, अ, महाराष्ट्र की जो देन है, जो संस्कृति है, जो समृद्धि है, जो संपन्नता है, वो किला होती है। और तीन सौ बासठ किले हैं पूरे राज्य में, राज्य के बाहर में। उन्हीं में से एक किला छत्रपति श्री शिवाजी महाराज इनका जो था वो था किला सिंधुदुर्ग। अरबी समंदर के अंदर में ये किला बना हुआ था और पूरी तटबंदी इसकी थी और अंग्रेजों के जो शासन थे वो उनकी कहीं ना कहीं रोकथाम करने के लिए इस तरह का ये किले का निर्माण किया गया था। आप देख सकते हैं कि ये कितना बेहतरीन ज़बरदस्त सिंधुदुर्ग ये किला है जो इसकी प्रतिकृति आज बनाई गई है। और ये किला बनाने के पीछे का उद्देश्य ये है कि जो आने वाली जो पीढ़ी है उन्हें अपने ये महाराष्ट्र की जो संपन्नता है, जो वैभव है, जो एक खजाना जो है पुरातत्व, वो लोगों को मालूम पड़ना चाहिए। आने वाले नए पीढ़ी को इसका ज्ञात हो, संज्ञान हो, इसीलिए इस किले जैसे किले की प्रतिकृति बनाई दिवाली में हर दिन जाती है। और इसी क्रम में छावा प्रतिष्ठान की ओर से इस वर्ष भी सिंधुदुर्ग यह किले की प्रतिकृति बनाई गई है, जिसे देखने के लिए विदर्भ के अलग-अलग परिसर से लोग बड़े संख्या में यहाँ पे आते हुए नजर आ रहे हैं। Sanjay Mire, BCN news, Nagpur.